हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। तो आज हम छत्तीसगढ़ पब्लिक सर्विस द्वारा कमीशन द्वारा आयोजित chhatisgarh civil judge के पेपर के बारे में चर्चा करेंगे और देखेंगे किस प्रकार पेपर आया था और आपको पूरा पेपर सॉल्व करवाएंगे। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। इससे पहले हमने एमपी सिविल जज के पेपर सॉल्व करवाए थे और एमपी एडीपीओ के पेपर सॉल्व करवा चुके हैं और एमपी जेल प्रहरी और एमपी पीएससी। अब बात करते हैं छत्तीसगढ़ की, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो शुरू करते हैं। तो यह है सात मई दो हज़ार उन्नीस का paper, total marks hundred, time duration एक सौ बीस मिनट। तो शुरू करते हैं सबसे पहले पेपर की ओर। तो पहला क्वेश्चन था कि A schools Z with intention of killing him, Z dies in consequence, A is quality of. A यहाँ पर गिल्टी ऑफ होगा और ऑप्शन है कि murder, culpable homicide, both A and B और नन ऑफ the above. तो इसका राइट आंसर है मर्डर। हिंदी में क्वेश्चन है कि या को मार डालने की आशय से का उस पर गोली चलाता है, परिणाम स्वरूप या मर जाता है तो का दोषी है, हत्या का, आपराधिक मानववध का, और बा दोनों या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है हत्या का। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि A imports into India और exports therefrom any counterfeit coin knowing the same to be counterfeit quality under section of option. तो इसके आईपीसी के सेक्शन आपके लिए बताने हैं, तो 234, 235, 236 या 237। हिंदी में है जो कोई किसी कूड़कृत सिक्के को यह जानते हुए कि वह कूड़कृत है भारत में आयात करेगा, वह भारतीय दंड संहिता की धारा किसके अंतर्गत दोषी है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर दो सौ सैंतीस, मतलब धारा दो सौ सैंतीस के तहत। नेक्स्ट क्वेश्चन है intentional omission to give information of offence by a person legally found to inform is dealt under section. इत्तला देने के लिए आबद्ध व्यक्ति द्वारा अपराध की इत्तला देने का साशय लो साशय लोप किया जाता है, यह भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत आता है। ऑप्शन है दो सौ दो, दो सौ तीन, दो सौ चार या दो सौ पाँच। तो राइट आंसर है धारा दो सौ दो। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, chhatisgarh civil judge में क्या पूछा गया था, तो वो था काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पूछा गया है कि the word public servant denotes a person falling under, मतलब लोक सेवक शब्द उस व्यक्ति का घोतक है निम्न में से किस में आता है। ऑप्शन है सेना का प्रत्येक आयुक्त ऑफिसर। नेक्स्ट ऑप्शन है प्रत्येक न्यायाधीश जो विधि न्यायिक निर्णय कार्य करने को अधिकृत है। उसके बाद है न्यायालय का प्रत्येक ऑफिसर या उपरोक्त में से सभी। तो the word public servants denotes, option है a commissioned officer in the military, every judge empowered by the law to do any adjudicatory function. Next है every officer of court of justice और ऑल ऑफ the above. तो राइट आंसर है ऑल ऑफ the above, मतलब उपरोक्त सभी।
नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि section 29 A of IPC is related to, आपके ऑप्शन है documents, valuable security, electronic record और नन ऑफ द अबव। तो इसका राइट आंसर है 29 ए आईपीसी, मतलब भारतीय दंड संहिता की धारा उन्नीस, उन, सॉरी, उनतीस का संबंधित है, तो यह इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड से संबंधित है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। इसकी डेफिनेशन आईटी एक्ट 2000 में बताई गई है। इस बार एमपीपीएससी में आया था कि आईटी एक्ट किस ईयर का है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट 2000 का है, ईयर 2000 का है। और कई बार आया है कि आईटी एक्ट किस ईयर का है, मैं अभी 5-10 पेपर में देख चुका हूँ। एनटीपीसी में भी पूछा जा चुका है, आरआरबी ग्रुप डी में भी पूछा जा चुका है। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अब बात करते हैं आगे का क्वेश्चन कि a a soldier fires on a mob by the order of a superior officer in conformity with the command of the law. A has committed no offence, his defence comes under section of IPC. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि विधि के समादेशों के अनुवर्तन में अपने वरिष्ठ ऑफिसर के आदेश से एक सैनिक का भीड़ पर गोली चलाता है, का ने कोई अपराध नहीं किया है, यह प्रतिरक्षा भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत आती है? आपके ऑप्शन है ऑप्शन सेक्शन 76, सेक्शन 77, सेक्शन 78 या सेक्शन 79। तो राइट आंसर है सेक्शन 76, मतलब धारा 76। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है when the right of a private defence of a property extend to causing death, मतलब कब संपत्ति को प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार का विस्तार मृत्यु कारित करने तक होता है। तो आपके ऑप्शन है लूट, रात्रि गृह भेदन या अग्नि द्वारा आवासीय भवन में दृष्टि। मतलब अगर कोई व्यक्ति लूट कर रहा है, रात्रि गृह भेदन कर रहा है या आग द्वारा आवासीय भवन को जला रहा है, तो आप अपनी प्राइवेट प्रतिरक्षा में उसकी मृत्यु माना उसकी मृत्यु भी हो जाए तो भी कोई दंड नहीं माना जाएगा। तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव, मतलब robbery, house breaking by night और मिसचीफ बाय फायर। तो ऑल ऑफ द अबव में आपके लिए right to private defence death कारित करने तक होगा। और कई बार यह क्वेश्चन आया है, यूपी जुडिशरी में भी आ चुका है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि whoever wage war against the government of India और attempts to wage such war shall be punished with. तो आपको मैं एक बात बता दूं, इस question paper में कुछ मिसप्रिंट है वर्ड्स की, तो आप प्लीज़ ध्यान दीजिए। जैसे कि बार के लिए डब्ल्यू ओ आर लिखा है, तो अगर मैं कुछ प्रोनाउंसिएशन गलत करूं तो आप प्लीज़ चेक कीजिएगा। तो ऑप्शन है जो कोई भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध करेगा, युद्ध करने का प्रयत्न करेगा तो वो दंडनीय होगा। चौदह ऑप्शन है चौदह वर्ष तक के कारावास एवं जुर्माना से, मृत्यु अथवा आजीवन कारावास एवं जुर्माना से, दस वर्ष तक के कारावास एवं जुर्माना से, या सात वर्ष तक के कारावास एवं जुर्माना से। तो वो दंडनीय होगा डेथ और imprisonment of life with fine, मतलब मृत्यु से होगा या तो अथवा आजीवन कारावास एवं जुर्माना से होगा। तो यह इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि which kind of hurt is not a previous hurt, which kind of hurt is not a previous hurt. तो यह कौन सी उपति गोर होपति नहीं है? तो राइट आंसर है सिर या चेहरे का विद्रुपीकरण। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है A shakes his fist at Z intending or knowing it to be likely that he may thereby causes Z to Z to believe that A is about to strike to A has. मतलब यह अपना मुक्का का इस आशा से यह संभव जानते हुए हिलाता है कि उसके द्वारा या को यह विश्वास हो जाए कि या को मारने वाला ही है। तो का ने क्या किया है? ऑप्शन है committed force, committed assault, committed grave provocation या नन ऑफ the above. मतलब उसने बल प्रयोग किया है, हमला किया है, गंभीर प्रकोपन किया है और उपरोक्त में से कोई नहीं, तो उसने हमला किया है, मतलब कमिटेड असॉल्ट, असॉल्ट मतलब हमला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि A lets a house to B at yearly rent of rupees twelve thousand. The rent for the whole of the years 2015, 2016 and 2017 is due and unpaid. A sues B, A sues B in two thousand, 2018 only for the rent due for the year 2016. Whether A can afterwards sue for the rent due for the year of 2015 and 2017. मतलब का एक घर खा को बारह हजार वार्षिक भाटक के पट्टे पर देता है। वर्ष 2015, 16, 17 इन सभी पूरे वर्णों का भाटक शुद्ध है और दिया नहीं गया है। का सन 2018 में खा पर केवल वर्ष 2016 के शुद्ध भाटक के लिए बात प्रस्तुत करता है। क्या पश्चावर्ती प्रक्रम पर वर्ष 2015 एवं 2017 के लिए शुद्ध भाटक के लिए बात ला सकता है? ऑप्शन है कि यस, नो और ऑप्शन है if he shows good case और नन ऑफ the right answer है नहीं, मतलब नो। तो इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है काफ़ी important, section 10 of the civil procedure code is related to. CPC का है क्वेश्चन है और आपको बता दूं कई बार आया सीपीसी किस ईयर की चलती है, तो सीपीसी चलती है 1908 की, 1908 की। आपके ऑप्शन है res judicata, res sub judice, stay of suit और नन ऑफ the above. मतलब सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 10 किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर है स्टे ऑफ सूट, मतलब बात का रोक दिया जाना। नेक्स्ट क्वेश्चन भी पूछा गया है कि section 96 of civil procedure code applies to appeal from, मतलब सिविल प्रक्रिया संहिता की धारा 96 अपील में लागू होती है। तो निषेधाज्ञा के आदेश के विरुद्ध होगी कि मूल डिक्री के विरुद्ध होगी? तो आपके ऑप्शन है अगेंस्ट इंजंक्शन ऑर्डर या ओरिजिनल डिक्री। तो राइट आंसर है ओरिजिनल डिक्री।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि when where a person commits a public nuisance, मतलब जब कोई व्यक्ति लोक न्यूसेंस करता है तो क्या हुआ। ऑप्शन है he is liable to criminal prosecution under under IPC Indian Penal Code. Next है suit may be file against him under section 91 of the civil procedure code. उसके बाद है suit for damages may be filed against him और ऑल ऑफ the above. मतलब जब कोई व्यक्ति लोक न्यूसेंस करता है तो उसके विरुद्ध क्या हुआ, तो उसके विरुद्ध आर राइट आंसर है ऑल ऑफ the above, मतलब उपरोक्त सभी। तो उसके विरुद्ध क्षतिपूर्ति का बाद भी आप ला सकते हैं, वह आईपीसी के अंतर्गत भी आप उसको दोषी साबित ठहरा सकते हैं और सीपीसी की आर्टिकल 91, सॉरी सीपीसी की सेक्शन 91 के अंतर्गत उसके विरुद्ध वाद लाया जा सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि chhatisgarh civil judge में पूछा गया था। और आपको एक बात बता दूं, अगर आप किसी भी जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं तो आपको प्रीलिम्स के पेपर सॉल्व करने होंगे, क्योंकि उससे पाँच से दस क्वेश्चन आता है आ, आ सकते हैं। जैसे अगर आप एमपी सिविल जज की तैयारी कर रहे हैं तो छत्तीसगढ़ सिविल जज के एग्जाम में से पाँच से दस क्वेश्चन आ सकते हैं। तो इसलिए आप प्लीज़ यह प्रीवियस ईयर पेपर सॉल्व कीजिए। और अगर आपने अभी तक यह चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इस पेपर पर, इस चैनल पर सॉरी, आपके लिए एमपी, यूपी, छत्तीसगढ़, दिल्ली, बिहार जुडिशरी के पेपर मिलेंगे, वो भी सॉल्व। तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट कीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है time limit for filing written statement is thirty days which may be extend up to ninety days shall be counted from. मतलब लिखित कथन प्रस्तुत किए जाने की परिसीमा तीस दिन है, जो कि नब्बे दिन तक बढ़ाई जा सकती है, की गणना की जाएगी। ऑप्शन है date of filing of the suit, date of first hearing fixed by the court, date of service of a summon on the defendant और नन ऑफ the above. मतलब लिखित कथन प्रस्तुत किए जाने की परिसीमा तीस दिन है, जो कि नब्बे दिन तक बढ़ाई जा सकती है, की गणना की जाएगी। ऑप्शन है वाद प्रस्तुति दिनांक से, न्यायालय द्वारा नियत प्रथम सुनवाई दिनांक से, प्रतिवादी पर समन की तामीली दिनांक से, या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो राइट आंसर है date of service of a summon on the defendant, मतलब प्रतिवादी पर समय सम, समन की तामीली दिनांक से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16 है कि principle of res judicata does not apply to. काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार आया है, आप प्लीज़ इसे नोट कर लीजिएगा पेन पेपर मोड पर। तो ऑप्शन है suits, execution of decree, arbitration proceeding और ऑल ऑफ the above. मतलब प्राणन्यास का सिद्धांत किस पर प्रयोज्य नहीं है। ऑप्शन है वाद पर, डिक्री के निष्पादन कार्रवाई पर, मध्यस्थम कार्रवाई पर या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर है आर्बिट्रेशन प्रोसीडिंग, मतलब मध्यस्थम कार्रवाई पर लागू नहीं होगा। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17।
क्वेश्चन नंबर 17 कहता है कि on which ground plaint can not be rejected, मतलब किस आधार पर वाद पत्र को नामंजूर नहीं किया जा सकता है। तो ऑप्शन है जहां वह वाद हेतु प्रकट नहीं करता। सेकंड ऑप्शन है जहां वाद पत्र ऐसे न्यायालय में प्रस्तुत किया गया है जिसे विचारण का क्षेत्र अधिकार नहीं है। नेक्स्ट है जहां वाद विधि द्वारा वर्जित होना प्रकट होता है। और नेक्स्ट है जहां वाद दो रुपये प्रति में दो प्रति में प्रस्तुत नहीं किया गया है। राइट आंसर है जहां वाद पत्र ऐसे न्यायालय में प्रस्तुत किया गया है जिसे विचारण का क्षेत्र अधिकार नहीं है, मतलब plaint is filed in such a court which does not have a jurisdiction to try the suit. Next question है which section is related to the pecuniary jurisdiction of the court, मतलब कौन सी धारा के प्रावधान न्यायालय के आर्थिक क्षेत्र अधिकार से संबंधित हैं। ऑप्शन है धारा छः, धारा दस, धारा पंद्रह, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो सेक्शन सिक्स, सेक्शन टेन, सेक्शन फिफ्टीन या नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर है सेक्शन सिक्स। और इस प्रकार के क्वेश्चन है रिपीट होते रहते हैं। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की कि order number thirty two of the code of the civil procedure is related to. Civil प्रक्रिया संहिता का आदेश बत्तीस किससे संबंधित है? तो सिविल प्रक्रिया कोड का आदेश बत्तीस संबंधित है सूट बाय और against minors and person of unsound mind, आवश्यकों और विकृत चित्र व्यक्तियों द्वारा या उनके विरुद्ध वाद। अब बात करते हैं बीसवें क्वेश्चन की, और वो है if a right or a liability is created by statute which of the following situation may arise. Option है the statute may create a specific forum for its enforcement, मतलब एक अधिकार या दायित्व किसी कानून द्वारा बनाया गया है तब इसके अंतर्गत कौन सी परिस्थिति उत्पन्न होती है। तो आपके ऑप्शन है आ और बात दोनों, वही राइट आंसर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि व्हेन पुलिस में अरेस्ट विदाउट वारंट, मतलब पुलिस वारंट के बिना किसी व्यक्ति को कब गिरफ्तार कर सकती है, और या सीआरपीसी से रिलेटेड क्वेश्चन है। आपके ऑप्शन है who commits in the presence of a police officer a cognizable offence, मतलब जो किसी पुलिस अधिकारी की उपस्थिति में संज्ञेय अपराध कारित करता है। सेकंड ऑप्शन है who has been proclaimed as an offender by the state government, जो राज्य सरकार द्वारा अपराधी उद्घोषित किया जा चुका है। और थर्ड ऑप्शन है बोथ ए एंड बी, और फोर्थ है नन ऑफ द अबव। तो राइट आंसर है बोथ ए एंड बी, मतलब अगर कोई व्यक्ति पुलिस अधिकारी की उपस्थिति में कॉग्निजेबल ऑफेंस करता है तो उसे बिना वारंट के अरेस्ट किया जा सकता है, और अगर वो ऑफेंडर घोषित किया गया है स्टेट गवर्नमेंट द्वारा तो भी उसे बिना वारंट के गिरफ्तार किया जा सकता है।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि 22 नंबर क्वेश्चन है, वो सीआरपीसी से रिलेटेड है। सीआरपीसी मतलब क्रिमिनल प्रोसीजर कोड जो हमारे भारत में 1973 की चलती है और 1974 एक अप्रैल से इन्फोर्स्ड हुई थी। तो क्वेश्चन है under which section of CrPC assistant public prosecutor is appointed by the government. दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा के अंतर्गत शासन द्वारा सहायक लोक अभियोग अभियोजक की नियुक्ति की जाती है, जिसे कहीं कहीं एडीपीओ कहते हैं और कहीं कहीं एपीओ कहते हैं। जैसे यूपी में से एपीओ कहते हैं और एमपी में एडीपीओ कहते हैं। तो यह आप भी तैयारी करते हैं इसी की एडीपीओ की, वही पूछा गया है। तो इसके ऑप्शन है, option number section number 24, section number 25, section number 26 या सेक्शन नंबर 29। तो राइट आंसर है सेक्शन नंबर 24, मतलब धारा 24 के अंतर्गत शासन द्वारा सहायक एडीपीओ की नियुक्ति की जाती है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि who is the competent to issue conditional order for removal of nuisance under section 133 of CrPC. दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 133 के अंतर्गत कौन न्यूसेंस हटाने के लिए सशर्त आदेश जारी कर सकता है? ऑप्शन नंबर एक डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, ऑप्शन नंबर दो सब डिविजनल मजिस्ट्रेट जिसे एसडीएम कहते हैं, या option number three executive magistrate, या option number four all of the above. तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ the above. मतलब जैसे आईपीसी की धारा 133 के अंतर्गत अगर न्यूसेंस हो रहा है तो उसे डीएम डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट भी हटा सकता है, एसडीएम सब डिविजनल मजिस्ट्रेट भी हटा सकता है, या कार्यपालक मजिस्ट्रेट भी हटा सकता है। तो राइट आंसर है all of the above. Next question काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि cognizance under section 498 A of IPC can be taken. धारा चार सौ अंठानवे के अपराध में संज्ञान संज्ञान लिया जा सकता है। तो पुलिस रिपोर्ट पर, अपॉन कंप्लेंट ऑफ विक्टिम पर, upon complaint of a parent and brother sister of victim. Option है कि अगर धारा चार सौ अंठानवे का भारतीय दंड संहिता के अपराध में संज्ञान संज्ञान कब लिया जा सकता है? तो क्या पुलिस रिपोर्ट पर लिया जाएगा, क्या पीड़ित व्यक्ति की परिवार पर लिया जाएगा, या फिर पीड़ित व्यक्ति के माता पिता और भाई बहन के परिवार पर। तो इसका राइट आंसर है उपरोक्त सभी विकल्प सही हैं। मतलब पुलिस रिपोर्ट पर भी लिया जा सकता है, पीड़ित व्यक्ति की परिवार पर भी लिया जा सकता है और पीड़ित व्यक्ति के माता पिता और भाई बहन के परिवार पर भी लिया जा सकता है। अब बात करते हैं पच्चीसवीं नंबर का क्वेश्चन जो कि है which of the following statement is correct. कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है वो हमें बताना है। क्वेश्चन नंबर एक, accused person is not a competent witness. Second है accused can be punished if he gives false answer in examination under section 313 of CrPC. Next है कन्विक्शन के can be based upon evidence partly recorded by one magistrate and partly recorded by another magistrate. Next है compounding on offence under section 328 CrPC does not have effect of acquittal. Right answer है ऑप्शन नंबर थ्री, मतलब conviction can be based upon evidence partly recorded by one magistrate and partly recorded by another magistrate. मतलब भागता एक मजिस्ट्रेट द्वारा और भागता दूसरे मजिस्ट्रेट द्वारा अभिलिखित साक्ष्य पर दोष सिद्ध किया जा सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट में पास सेंटेंस, मतलब मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट कितना दंडादेश दे सकता है। तो ऑप्शन है up to death, up to life imprisonment मतलब आजीवन कारावास, या up to ten year imprisonment मतलब दस साल की सज़ा, या up to seven year imprisonment. तो राइट आंसर है up to seven year imprisonment, मतलब मुख्य न्यायिक मजिस्ट्रेट सात वर्ष तक के कारावास का दंडादेश दे सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, सत्ताईसवें नंबर का यह क्वेश्चन है कि when any person has reason to believe that he may be arrested on an accusation of having committed a non bailable offence, he may apply for anticipatory bail under। मतलब जब किसी व्यक्ति को यह विश्वास करने का कारण है कि उसको किसी अजमानती अपराध के अभियोग में गिरफ्तार किया जा सकता है तो वह अग्रिम जमानत हेतु आवेदन कर सकता है। तो वह किस सेक्शन के तहत आवेदन कर सकता है? ऑप्शन है चार सौ छत्तीस C R P C, चार सौ सैंतीस C R P C, चार सौ अड़तीस सी आर पी सी या चार सौ उनतालीस सी आर पी सी। तो राइट आंसर है section four thirty eight C R P C, मतलब चार सौ अड़तीस सी आर पी सी के तहत वो है आवेदन कर सकता है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है who is not competent to pass an order under section one zero six C R P C to take security for keeping the peace on conviction. मतलब धारा एक सौ छः आई पी सी के अंतर्गत दोष सिद्धि पर परिशांति कायम करने हेतु कौन सक्षम नहीं है? ऑप्शन है judicial magistrate first class, second है एडिशनल सेशन जज, थर्ड है चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट या एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट। तो राइट आंसर है एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट सक्षम नहीं है, और जुडिशियल मजिस्ट्रेट फर्स्ट क्लास हैं, एडिशनल सेशन जज हैं, चीफ जुडिशियल मजिस्ट्रेट हैं। अब बात करते हैं ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन की कि power of a court to convert summon case into a warrant case is provided under, मतलब समन मामले का वारंट मामले में परिवर्तन करने की शक्ति आईपीसी के किस प्रावधान में है? तो तीन सौ दो सीआरपीसी, सॉरी सीआरपीसी के किस प्रावधान में है? तो तीन सौ दो सीआरपीसी में है कि दो सौ उनसठ सीआरपीसी में है कि तीन सौ एक सीआरपीसी में है कि तीन सौ बाईस सीआरपीसी में है? तो राइट आंसर है सेक्शन दो सौ उनसठ सीआरपीसी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि the provision to tender pardon to an accomplice is given in, मतलब सह अपराधी के क्षमादान से संबंधित प्रावधान निम्न में से किस धारा में है? तो सीआरपीसी दो सौ पैंसठ, सीआरपीसी तीन सौ छः, सीआरपीसी दो सौ अस्सी या सीआरपीसी दो सौ नवासी। तो सीआरपी तीन सौ छः इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था छत्तीसगढ़ सिविल जज में कि का का खा की हत्या के लिए विचारण किया जाता है। और का जानबूझकर डंडे से खा को इतना पीटता है कि उससे खा की मृत्यु हो जाती है। तो निम्न में से कौन सा विवादक तथ्य है? A is tried for murder for B intentionally, intentionally beating him with a club causing his death. Which of the following facts are issue? A is beating B with club. तो इसका राइट आंसर है ऑल ऑफ द अबव। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो कि है बत्तीसवें नंबर का क्वेश्चन कि A desires a court to give judgment that he is entitled to certain land in the possession of B or basis of a certain facts which B denies to be true under section 101 of Evidence Act. मतलब ए चाहता है कि न्यायालय ऐसा निर्णय दे कि वह एक निश्चित भूमि का अधिकारी कुछ तथ्यों के आधार पर है जो कि बा के कब्जे में है। बा इन तथ्यों से इनकार करता है। तो धारा 101 साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत क्या होगा? तो राइट आंसर है ए उन तथ्यों को साबित करना जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि relevant fact to consider the statement under 32 of Evidence Act are. किसी कथन को धारा 32 साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत सुसंगत मानने के आवश्यक तथ्य हैं। ऑप्शन है जबकि वह मृत्यु के कारण से संबंधित है, जबकि वह नातेदारी के अस्तित्व से संबंधित है, और जबकि वह कौटुंबिक बातों से संबंधित किए गए हैं, या उपरोक्त सभी। तो राइट आंसर है उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 34 नंबर क्वेश्चन कि essential requirement for application of section 27 of Evidence Act are. धारा 27 साक्ष्य अधिनियम की प्रयोज्यता के लिए आवश्यक तत्व है कि, और आपको बता दूं इंडियन में एविडेंस एक्ट चलता है 1872 का, 1872 का एविडेंस एक्ट चलता है इंडिया में। तो इसके ऑप्शन है person giving information must be an accused of an any offence. Next option है कि the person must be in a police custody. उसके बाद है the person may or may not be in a police custody और ए एंड बी बोथ। तो राइट आंसर है A and B both. Next question है when a court is to form an opinion regarding electronic signature then opinion of certifying officer who issued electronic signature is. तो ऑप्शन है नॉट एडमिसेबल इन एविडेंस और ऑप्शन है is relevant, not relevant and none of the above. तो इसका राइट आंसर है इज रेलिवेंट। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि when any fact is specifically within the knowledge of an accused the burden of proving the fact is upon. मैं आपको एक बात बता दूं कि इस पेपर में जो कि मिसप्रिंट हुई है कुछ, तो आप प्लीज़ चेक कर लीजिएगा। बर्डन की जगह इन्होंने फर्डन लिख दिया है। तो ऑप्शन है एक्यूज्ड, प्रोसिक्यूशन, आइदर एक्यूज्ड और प्रोसिक्यूशन और नन ऑफ द अबव। तो इसका राइट आंसर है एक्यूज्ड, मतलब अभियुक्त पर।
अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि husband and wife are competent witness against each other. पति व पत्नी एक दूसरे के विरुद्ध सक्षम साक्षी होंगे, तो इन सिविल और क्रिमिनल केसेस में होंगे कि क्या सिर्फ सिविल केसेस में होंगे या क्या सिर्फ क्रिमिनल केसेस में होंगे या ओनली अंडर इन्वेस्टिगेशन के समय होंगे। तो राइट आंसर है in civil and criminal cases, मतलब पति व पत्नी एक दूसरे के विरुद्ध सक्षम साक्षी होंगे सिविल मैटर में भी और आपराधिक मामलों में भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है presumption as to dowry death as provided in section of evidence act, मतलब दहेज मृत्यु के बारे में साक्ष्य अधिनियम की किस धारा में प्रावधान किया गया है। ऑप्शन है एक सौ तेरह ए, एक सौ तेरह बी, एक सौ चौदह ए या एक सौ ग्यारह ए। तो राइट आंसर है एक सौ तेरह बी। हम बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, काफ़ी इंपॉर्टेंट केस है, कई बार आया है और आएगा भी कि Queen versus Abdullah 1885 all 385 case law is related to, मतलब क्वीन वर्सेज अब्दुल्ला केस किससे रिलेटेड है। ऑप्शन है कंडक्ट से, कॉन्सिक्वेंसेस से, मोटिव से या प्रिपरेशन से। तो राइट आंसर है कंडक्ट, तो कंडक्ट इसका राइट आंसर है। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की, और नेक्स्ट क्वेश्चन है 40 नंबर का क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन के बाद मैं आपके लिए आगे का पेपर नेक्स्ट वीडियो में डालूंगा, और आप प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि इस चैनल पर आपके लिए बिहार छत्तीसगढ़ सिविल जज का सिलेबस भी अवेलेबल रहेगा। तो क्वेश्चन है whether following document are public document. Option है रिलेटिंग टू एक्ट्स और records of acts of the sovereign authority. Next है public record kept in state of private documents. Third है both A and B. Fourth है नन ऑफ द अबव, मतलब क्या निम्न दस्तावेज लोक दस्तावेज हैं तो प्रभुता संपन्न अधिकारियों के कार्यों या कार्यों के अभिलेख से संबंधित। किसी सेकंड है किसी राज्य में रखे गए प्राइवेट दस्तावेजों के लोक अभिलेख। तो राइट आंसर है आ और बात दोनों। तो मैं आपको एक बात बता दूं कि अगर आपने पूरी वीडियो देखी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और बेल आइकन दबा दें जिससे कि मेरी पूरी वीडियो आपके पास आए, और आप अपने दोस्तों के साथ भी इसको शेयर कीजिए। और आप किस प्रकार की वीडियो चाहते हैं आप कमेंट बॉक्स में बताइए, या कोई वीडियो में कुछ प्रॉब्लम है, अगर आपके लिए वीडियो क्वालिटी की प्रॉब्लम हो रही तो आप टू फोर्टी पी में इस वीडियो को देख सकते हैं। तो धन्यवाद।